हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बी एस रिव्यूज़ में। आज हम लोग रिव्यू करेंगे अमेज़न प्राइम की तेलुगु movie paagal को। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो paagal ये एक तेलुगु movie है जो कि आज ही अमेज़न प्राइम पे रिलीज़ हुई है। और आगे कुछ भी बोलने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि अगर आपको लाइट हार्टेड कॉमेडी मूवीज़ देखना पसंद आती हैं जिनमें आपको ज़्यादा दिमाग ना लगाना पड़े, तो आपको ये movie डेफिनेटली पसंद आने वाली है। और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, इस पर तो मैं आगे वीडियो में बात करूँगा। अगर हम इसकी कहानी की बात करें तो ये कहानी है प्रेम नाम के एक लड़के की, जिसको हर दूसरी लड़की से प्यार हो जाता है, लेकिन उसकी लाइफ में सब कुछ उस वक्त बदल जाता है जब उसे एक लड़की से सचमुच प्यार हो जाता है। और उसके बाद प्रेम की लाइफ में आगे क्या-क्या होता है और वो उस लड़की को कैसे पटाता है, यही सब इस movie की कहानी है। अगर हम इसके स्क्रीन प्ले की बात करें तो ये स्क्रीन प्ले काफ़ी एवरेज है। मतलब इस movie में आपको ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा जो कि आपने पहले ना देखा हो या फिर जिसकी उम्मीद आपने ना करी हो। ये पूरी movie काफ़ी ज़्यादा रूटीन और प्रेडिक्टेबल है, लेकिन फिर भी इस movie को इतने अच्छे से तो लिखा ही गया है कि स्टार्टिंग से ही हमारा इस movie के साथ एक कनेक्शन बन जाता है और जो कुछ भी इस movie में हो रहा होता है उसे हम इंजॉय कर पाते हैं। ऑल्दो इस पूरी movie में आप बिल्कुल भी दिमाग नहीं लगा सकते, वरना इस movie में आपको ऐसा बहुत कुछ देखने को मिलेगा जिस पर आप विश्वास नहीं कर पाओगे। और जहाँ तक बात है ट्विस्ट एंड टर्न्स की, तो ये पूरी movie काफ़ी ज़्यादा प्रेडिक्टेबल रहती है और हमें पता होता है कि कौन सा ट्विस्ट आगे जाके कैसे एंड होने वाला है। लेकिन फिर भी हर एक ट्विस्ट को इतने अच्छे से तो लिखा ही गया है कि हर एक ट्विस्ट के साथ हमारे इस movie और इसके कैरेक्टर्स के साथ एक अच्छा खासा कनेक्शन बनता जाता है और हम इन कैरेक्टर्स के बारे में और भी ज़्यादा जानना चाहते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और जहाँ तक बात है कैरेक्टर डेवलपमेंट और कैरेक्टर्स के बीच के डायनामिक्स की, तो सभी कैरेक्टर्स को इतने अच्छे से तो लिखा ही गया है कि हमारा लगभग सभी कैरेक्टर्स के साथ एक अच्छा खासा कनेक्शन बन जाता है और जो कैरेक्टर्स के बीच के डायनामिक्स रहते हैं वो भी पूरी movie में मैंने इंजॉय करे। लेकिन अगर हम इस movie की नेगेटिव पॉइंट्स की बात करें तो ये पूरी movie काफ़ी ज़्यादा प्रेडिक्टेबल रहती है। और अगर आपने अखिल अक्किनेनी की movie जिसका हिंदी डब में नाम मिस्टर मजनू था, अगर आपने वो movie देख रखी होगी तो ये movie आपको उस movie की काफ़ी ज़्यादा याद दिलाने वाला है और आपको कई पॉइंट पे तो ऐसा लगेगा कि ये movie उस movie की रीमेक है, जो कि काफ़ी बुरी बात है। और भी कुछ प्रॉब्लम्स हैं इस movie में, लेकिन उन सब पे बात करके मैं आपको इस movie को देखने का मज़ा ख़राब नहीं करना चाहता। और अगर हम एक्टिंग की बात करें तो सभी एक्टर्स का काम काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, फिर चाहे आप किसी की भी बात करो, सभी एक्टर्स का काम पर्सनली मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और जहाँ तक बात है डायरेक्शन और एडिटिंग की, तो डायरेक्शन तो इस movie का बस ठीक ठाक ही है, क्योंकि डायरेक्टर ने कुछ भी नया और अलग करने की कोशिश नहीं की है, लेकिन फिर भी हम इस movie के साथ जुड़े रहते हैं, जो कि अच्छी बात है। लेकिन जो एडिटिंग है वो मेरे ख्याल से थोड़ी और बेहतर हो सकती थी, क्योंकि मेरे ख्याल से इस movie की लेंथ थोड़ी और कम होनी चाहिए थी। और जहाँ तक बात है प्रोडक्शन क्वालिटी की, तो वो काफ़ी अच्छी है। तो ओवरऑल मैं यही बोलना चाहूँगा कि एक ठीक ठाक movie है जिसे आप बिना दिमाग लगाए काफ़ी इंजॉय करने वाले हो। और अगर आप उन लोगों में से हो जिन्हें लाइट हार्टेड मूवीज़ देखना पसंद आती है तो आपको ये movie काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो आपको ये movie देखनी है नहीं, ये आपके ऊपर है। और अगर आपने ये movie देख ली हो तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको ये movie कैसी लगी। और अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई सजेशन या शिकायत करनी हो तो भी आप हमें कमेंट्स में बता सकते हैं, या फिर हम इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में।
आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों में ये वीडियो शेयर कर देना। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।